बहुत सी researches में देखा गया है कि 100 में से 99 ऐसे धनी जो किसी lottery, किसी jackpot को जीतने के वज़े से धनी बनते हैं, वो जादा दिन तक धनी नहीं रह पाते हैं, और कुछ दिनों बाद वो वापस अपने पुराने financial status पर लौट आते हैं। वहीं ऐसे self-made धनी जो खुद अपने तिम्माग और अपनी मेहनत से rich बनते हैं, वो भले चाहे सारा धन गवा दें। पर कुछ दिन बाद वो वापस उस गवाई हुई दौलत को बना लेते हैं, ना सिर्फ उस गवाई हुई दौलत को वापस पा लेते हैं, बलकि उससे भी अ होता है, ऐसा होता है आपके financial blueprint की वजह से, और आज मैं इसी वीडियो में बताऊंगा, कि यह क्या है और आप इसे कैसे बदल सकते हैं, सब्सक्राइब करिए सकसेजी चैनल को, and don't forget to press the bell icon for the latest edutaining videos. Hey my name is Ashutosh Dubey aka सकसेजी, आप चाहे जितना जान लें, चाहे जितना सीख लें, को चाहे कर लें, उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा, तब तक जब तक कि आप अपने mind की programming को नहीं समझ लेते हैं, हम इस वीडियो में टी हाव एकर के द्वारा की गई research और उनकी book, secrets of millionaire mind में दी गई findings और principles से मिलने वाले खास और चुदिन्दा lessons के बारे में बात करेंगे, जिन से हमें पता चलता है कि अपने subconscious mind में हम अपना financial blueprint कैसे तयार कर सकते हैं, और इनी principles की मदद से खुद टी हाव एकर एक असफल जीवन को सफल बना पाए और केवल धाई साल के कम समय में खुद एक सफल करोड़ पती बन कर दिखाए, ये वीडियो हर व्यक्ति की सफल तक लिए बहुत important है, अगर आप इसका पूरा benefit चाहते हैं, तो इसे ऐसा सोच कर देखिए कि जैसे आपकी पूरी life इस पर ही depend करती है, इसे ज़रा यूँ समझे, माल लीजिए आपने अपने कम्प्यूटर में एक word file बनाई, कुछ लिखा और print किया, print out में आपने देखा कि एक spelling गलत है, आपने एक eraser और marker की मदद से उसे सुधार दिया, और दोबारा print किया, पर दोबारा आपके सामने वही spelling mistake आ जाती है, एक बार फिर से आप उस page पर eraser और marker से हमला कर देते हैं, और सुधार कर देते हैं, आप चाहे सौ बार भी ऐसा कर ले, पर वह spelling गलत ही print होगी, क्योंकि problem उस page में नहीं है, problem उस word document में है, जो आपके computer में saved है, page is just the result, not the cause of the problem, और जब तक problem के cause उसकी जड़ में सुधार नहीं करेंगे, तब तक आपको same और faulty results ही मिलते रहेंगे, यही reason है कि बार बार, बार बार मेहनत और कोशिशों के बावजूद कुछ लोग असफल ही रहते हैं, क्योंकि वह सारा ध्यान result बहतर आए, इस पर देते हैं, result के cause पर नहीं, So the first lesson is, a lack of money is never ever a problem, a lack of money is merely a symptom of what's going on underneath, पैसे की कमी समस्या नहीं है, समस्या अपने अंदर ही है, अगले lesson की तरफ बढ़ने से पहले फटटफट सक्सेजी सब्स्राइब कर दीज़े, क्योंकि आपकी सफलता के लिए, मैं हर हफ़ते ऐसे ही अध्यूटेनिंग वीडियो सक्सेजी में अप्लोड करता हूँ, और मेरे पिछले वीडियो को भी जरूर चेक आउट करिएगा, वीडियो के शुरुआत में मैंने बताया था, कि कुछ अमीर लोग थोड़े समय के लिए भले ही चाहे अपने पैसे गवा दे, पर फिर वो उतना या उससे भी अधिक धन बनाने में सफल हो जाते हैं, ऐसा होता है उनके सबकॉंशियोस माइन में सेट उस फाइनेंशियल ब्लू प्रिंट की वज़े से, जो एक थर्मो स्टाट जैसा होता है, जो बिलियन या मिलियन डॉलर में अलरी सेट है, डॉनल्ड टरम की नेट वर्थ अगर मिलियन डॉलर हो जाए, तो वो कैसा फिल करेंगे, वो खुद को दिवालीया जैसा महसूस करेंगे, क्योंकि वो केवल एक millionaire बन कर कभी खुश नहीं रह सकते हैं उनका thermostat सेट है billion dollars के लिए तो वो billion dollars को target करके काम करेंगा और उनका दिमाग उन्हें वो सब कुछ देगा जो billion dollars बनाने के लिए जरूरी है तीन वैसे ही जैसे एक मध्यमवर का आग्मी केवल इतने पैसो के सपने देखता है कि वो अपने सारे जरूरी खर्चे पूरे कर सके सारे bills चुका सके और अपने परिवार को एक ठीक ठाक जिन्दगी दे सके और ऐसे ही होता है उसे केवल ठीक ठाक life ही मिलती है क्योंकि अगर आप ठीक ठाक life चाते हो उसने खुद एक average life एक average income को set कर रखा है तो lesson number two when your intention is to have enough money to pay the bills that's exactly how much you'll get just enough to pay the bills not a dime more और ऐसा financial blueprint बनता है आपकी mental programming से आपकी mental programming जो की बचपन से ही शुरू हो जाती है पैसा ही सारी बुराई की जड़ है मुसीबत के समय के लिए पैसा बचाएं अमीर लालजी होते हैं पैसे पेड़ पर नहीं उपते हैं पैसे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है अगर आपने अपने घर में बचपन में सारी बाते सुनी हैं जो आपकी फाइनिशल लाइफ चला रहा है थ्यान दीजिए मतलब बच्पन में या पास्ट में की गई mental programming आपके विचारों को बनाती है जिनकी वजह से आप कोई भी काम करते हैं और वो सारे काम के परेडाम बनकर आपके सामने आ जाते हैं जब आपके mind को logic और emotions में से किसी एक को चुनना होता है तो जीत हमेशा emotions की ही होगी याद रखे अगर आप फलों को बदलना चाहते हैं तो आपको जड़ों को बदलना होगा दिखने वाली चीजों को बदलने के लिए ऐसी चीजें बदलना होगा जो नहीं दिखती है हम cause और result की दुनिया में जीते हैं पैसा wealth result है health result है, बीमारी result है, मोटापा result है, धन की कमी परिणाम यानी result है इसकी जड़ कारण क्या है ये मुद्दे की बात है क्या reason है कि आप अपनी पुरानी सोच की मदद से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं कहीं न कहीं कमी तो उसके अंदर ही है तो आपके जो पुराने सोचने का तरीका है उसे बदलना होगा पैसे को लेकर negative मत सोची अगर किसी के पास कोई अच्छी शांदर कार दिखाई दे तो ये मत कहिए कि चोरी का पैसा है हराम का पैसा है कितनों को लूट करके पैसा कमाया है वगेरा वगेरा अगर ये सारी बाते आप कहते हो तो कहीं न कहीं आपके subconscious mind में पैसे को negativity से relate किया जा रहा है जिसकी वज़े से कहीं न कहीं unconsciously आप पैसे से दूर भागते हो आपका mind आपको पैसे से दूर भागाता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि आप बुराई की तरफ बढ़ें तो पैसे को लेकर आप positive सोचिए अगर कोई धनी है किसी के पास अच्छी गाड़ी है तो उसकी तारीफ करिया और यह सोचिए कि मैं भी एक दिन इससे अच्छी गाड़ी जरूर लोंगा मैं भी इससे जादा पैसा जरूर कमाऊंगा तो यह था इस वीडियो का पहला पार्ट यह वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट है इस वजए से मैंने इस वीडियो को दो पार्ट में बनाया है इसके मैंने कुछ लेसंस इस वीडियो में बताए है और आकी के बचे वी लेसंस में अगले पार्ट में पूरे करूँगा उसे भी बहुत ध्यान से देखिएगा आपको कैसा लगा यह वीडियो ज़रूर मुझे कॉमेंट करके बताए सब्स्क्राइब करिए सकसेज जी को लाइक करिए शेयर करिए क्योंकि शेयर करने से घ्यान बढ़ता है तो प्लीज शेयर करिए मेरे वीडियो को मेरे फेस्बूक, इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है तो प्लीज मुझे फॉलो करिए आज के लिए बस इतना ही थैंक यू बेरी मॉच